अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही मज़ेदार सी और बहुत ही सिंपल वे में जो है पास्ता बनाना सिखाऊंगी। ये रेसिपी जो है बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है और मसाले भी हम बहुत ही कम यूज़ करेंगे। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दीजिए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पानी को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। उसके बाद हम डाल देंगे दो कप पास्ता और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक और एक टेबलस्पून के करीब तेल यहाँ पे डाल दें और इसे हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे। इसे हम 80 टू 90 परसेंट जब तक कि कुक हो जाए तब तक हम जो है इसे पकाएंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये जो है आधा पक चुका है, 50 टू 60 परसेंट जो यहाँ पे कुक हुआ है। अब हम इसे और और थोड़ा पकाएंगे, थोड़ा नरम होने तक हम इसे पकाएंगे। तो ये जो है अभी परफेक्ट लग रहा है। अभी हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसका पानी निकाल कर इस तरह से आप इसे छान लें और साइड पे रख दें। उसके बाद हम लेंगे एक पैन और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा तेल और इसमें हम डाल दें थोड़ी सी प्याज कटी हुई और हरी मिर्चें। मैं यहाँ पे एक हरी मिर्च ले रही हूँ। आप अपने हिसाब से यहाँ पे जो है थोड़ा सा स्पाइसी चाहते हैं तो दो हरी मिर्च यहाँ पे ऐड कर दें। फिर इसमें थोड़ी सी हरी शिमला मिर्च जो है वो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे एक दो मिनट। उसके बाद मैं यहाँ पे नूडल्स मसाला ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून और एक टेबलस्पून शेज़वान चटनी। आप चाहें तो यहाँ पे टोमेटो केचप जो है वो भी इसके बदले में यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। और जो नूडल्स मसाला है वो यहाँ पे आप एक से दो टीस्पून ऐड कर सकते हैं एडजस्ट करके। फिर आधा टेबलस्पून मैं यहाँ पे सोया सॉस ऐड किया अभी और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमारा बॉईल किया हुआ पास्ता हम यहाँ पे डालकर अच्छे से इसे सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये रेसिपी जो है बहुत ही आसान है, बहुत ही आ, कम वक्त में आप इसे बना के तैयार कर सकते हैं। लंच बॉक्स के लिए जो है परफेक्ट है। मैं ये दो बच्चों के लिए बना रही हूँ। दो बच्चों के लिए भी ये ज़्यादा ही होता है, थोड़ा फिर भी आप जो है बच जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा ओरिगेनो और रेड चिली फ्लेक्स जो कुटी हुई लाल मिर्च है वो यहाँ पे ऐड किए हैं मैंने और थोड़ा सा ओरिगेनो यहाँ पे डाला है जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसके बगैर भी बना सकते हैं। तो बस यही थी हमारी आज की रेसिपी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।